इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Carvil 3.125 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल उच्च रक्तचाप, दिल से संबंधित सीने के दर्द, एंजाइना और हार्ट फेलियर के इलाज में किया जाता है। यह रक्त वाहिकाओं को आराम देकर काम करता है, इसलिए रक्त हृदय में अधिक आसानी से प्रवाहित हो सकता है। रक्तचाप को कम करने से भविष्य में होने वाले दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में भी मदद मिलती है। Carvil 3.125 Tablet को खाने के साथ ही लेना चाहिए। आपको इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार खुराक और अवधि में लेना चाहिए। यदि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपका रक्तचाप नियंत्रित है तो भी इसे लेना महत्वपूर्ण है। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को बंद न करें क्योंकि आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपनी जीवनशैली में कुछ बदलाव करने से आपकी स्थिति में सुधार करने में मदद मिलेगी। इनमें नियमित व्यायाम, वजन कम करना, धूम्रपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार अपने आहार में नमक की मात्रा कम करना शामिल हो सकता है। अधिकांश रोगियों द्वारा यह दवा अच्छी तरह से सहन की जाती है, लेकिन इसके कुछ दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इनमें चक्कर आना, सिरदर्द और थकान शामिल हैं। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको हृदय या गुर्दे की कोई बीमारी है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।